आप देख रहे हैं एक्टर्स एंड वाइस एक्टर डविंग टिप शो जो लोग डविंग इंडस्ट्री से रिलेटड है और नहीं भी उन सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार आदाप और सस्रियकाल as usual हमेशा की तरह डविंग टिप्स के ही बारे में बाते करता रहूंगा why I was getting rejected मैं reject क्यों होता था ये सवाल मेरे मन में हमेशा रहता था दोस्तों लोगों ने कहां मेरी आवाज अच्छी है मैं खुद अपने आवाज पे बहुत भरोसा करता था मैं एक mimicry artist भी हूँ लोगों ने कहा कि तुम बहुत अच्छा mimicry करते हो तुम अच्छा गाते हो तुम anchoring अच्छा करते हो timing बहुत अच्छी है तुम्हारी dialogue बोलते वक्त तुम कोई भी film का dialogue मन में लेकर बोल देते हो लेकिन why I was getting rejected I don't know ये सवाल मेरे मन में हमेशा रहा करता था आखिर क्यों वाई audition दे दे कर मैंने हार मान लिया था मुझे समझ में ही नहीं आ रहा था कि मैं reject क्यों हो रहा हूँ why am I getting rejected all the time लेकिन एक बात मेरे दिमाग में आई कि dubbing तो मैं कर पा रहा हूँ लेकिन क्या मैं उस dubbing को वक्त दे रहा हूँ क्या मैं dubbing exercises कर रहा हूँ मैं क्यों fumble मार रहा हूँ मैं dialogue को सीधी तरह से पढ़ क्यों नहीं पा रहा हूँ आखिर क्या बात है और फिर एक बार मैंने सोचा कि मैं practice ही नहीं कर रहा हूँ मैं किताबे जोर-जोर से नहीं पढ़ रहा हूँ मैं breathing exercises नहीं कर रहा हूँ, मैं वो सारी voice exercises नहीं कर पा रहा हूँ, जिससे मुझे patience, stamina, energy मिलेगी और मैंने exercises करना start किया, continuity breathing exercises, reading exercises, dubbing को पूछने लगा, dubbing की भक्ती करने लगा dubbing को एक मुकाम पर ले जाकर सोचने लगा, और जब मैं audition के लिए गया, मुझे काम मिलना शुरू हो गया मुझे calls आने शुरू हो गया, लेकिन फिर भी reject मैं होता गया, कहीं reject होता था, कहीं select होता था आज भी rejection is the part of perfection, अगर आप किसी भी चीज के लिए reject होते हैं, तो आप sound engineer, dubbing director से पूछिए कि आखिर क्या बात है, मैं क्यों reject हो रहा हूं, मैं वो चीज़े क्यों नहीं कर पा रहा हूं, मुझे वो चीज़े कैसे करना चाहिए तब ही जाके मैं उस situation को, उस moment को overcome कर पाऊंगा, आज भी मेरे साथ ऐसा होता है, और यकीन मानिये दोस्तों, हमेशा होता रहेगा क्योंकि जब तक आप सीखते रहोगे, यंग रहोगे, जस दिन आप बोलोगे कि मुझे सब कुछ आता है, उमर बीचती रहेगी तो दोस्तों, उमीद, जैसे पिछली वीडियो में मैंने कहा था, उमीद मत हारिए, उमीद से दुनिया कायम है और voice industry भी God bless, चैहिंद